नमस्कार, मैं हूँ साहिल शर्मा और आप देख रहे हैं Skillshala, एक ऐसा चैनल जहाँ पर हर टॉपिक को बहुत बारीकी से समझाया जाता है। लास्ट लेक्चर में हमने अपनी वर्कबुक के ऊपर themes को अप्लाई करना सीखा था, लेकिन जिन themes को हमने अप्लाई करना सीखा था वो themes इनबिल्ट थी। इस लेक्चर में हम themes को क्रिएट करना सीखेंगे, custom themes के बारे में जानेंगे और डिटेल में समझेंगे। और अगर इस लेक्चर में आपको कुछ भी नया सीखने को मिलता है तो इसे आप लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें। तो चलिए देर ना करते हुए लेक्चर को शुरुआत करते हैं। अब खुद से थीम को कैसे क्रिएट किया जाता है उसके दो मेथड्स हैं, उन्हीं दोनों मेथड्स को समझेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्लिक करते हैं और ऑफिस थीम ले लेते हैं, ये बाय डिफ़ॉल्ट थीम है। अब हम फर्स्ट मेथड देखेंगे जिसकी हेल्प से हम खुद की थीम क्रिएट कर सकते हैं, यानी custom theme क्रिएट कर सकते हैं। थीम को क्रिएट करने के लिए तीन चीज़ों को आपको चेंज करना पड़ता है, तीन चीज़ों को नए सिरे से सिलेक्ट करना पड़ता है, वो है कलर्स, fonts एंड इफेक्ट्स। यहाँ पर कलर्स में आएंगे, यहाँ पर आपको अलग-अलग कलर पैलेट्स दिए गए हैं, आप इनमें से कोई भी कलर पैलेट चूज़ कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। जैसे मैं यहाँ पर रेड वायलेट को चूज़ कर लेता हूँ, तो मैंने यहाँ से रेड वायलेट को चूज़ कर लिया है। अब क्योंकि आपने यहाँ पर कलर पैलेट चूज़ कर लिया है, उसके बाद आप यहाँ से fonts को भी चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ से जो भी फॉन्ट आपको सेट अच्छा लगता है उस फॉन्ट सेट को आप चूज़ कर सकते हैं। फॉन्ट सेट के अंदर दो होते हैं fonts, एक होता है हेडिंग के लिए और दूसरा होता है बॉडी के लिए। आप यहाँ से जिसको भी आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बढ़िया समझ रहे हैं उसको आप सिलेक्ट कर लें। जैसे मैंने गिल सांस एम्प्टी को सिलेक्ट कर लिया है। अब अगर आप यहाँ पर होम टैब में आएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपके थीम कलर्स चेंज हो चुके हैं। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप आएंगे या यहाँ पर बाहर कहीं भी क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि अब यहाँ पर आपको कैलबरी या कैलबरी बॉडी दिखाई नहीं दे रहा है, कैलबरी लाइट दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पर आपको गिल सांस एम्प्टी फॉन्ट दिखाई दे रहा है क्योंकि हमने थीम में इन दोनों को चेंज कर लिया है। अब हम बात करेंगे इफेक्ट्स। यहाँ पर लास्ट वर्कशीट में चलते हैं। लास्ट वर्कशीट में आएंगे तो आप देखेंगे कि इनके डिफ़ॉल्ट कलर तो चेंज हो ही चुके हैं, लेकिन मुझे इनके इफेक्ट्स को चेंज करना है। तो उसके लिए मैं पेज लेआउट टैब में आऊँगा, यहाँ इफेक्ट्स में आएंगे और यहाँ से जो भी इफेक्ट आप इनके ऊपर अप्लाई करना चाहते हैं उस इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मुझे ये पर्टिकुलर इफेक्ट ग्लो एज अच्छा लग रहा है तो मैं यहाँ पर ग्लो एज को अप्लाई कर दूंगा, तो ये इफेक्ट यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। अब हमने कलर पैलेट को भी चेंज कर दिया, fonts को भी चेंज कर दिया और इफेक्ट्स को भी चेंज कर दिया। अब हम इस पर्टिकुलर थीम को सेव करेंगे। अगर आप थीम को सेव करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करें। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सेव करंट थीम की ऑप्शन दिखाई देगी। आप यहाँ पर सेव करंट थीम पर क्लिक कर दें।
जैसे ही आप सेव करंट थीम पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट themes के फोल्डर में पहुँच जाएंगे, जिसके अंदर हमारे पास थीम कलर्स, थीम इफेक्ट्स और थीम fonts के ये तीन फोल्डर्स हैं। ये फोल्डर्स हमने क्रिएट नहीं किए हैं, ये फोल्डर्स ऑटोमेटिकली आपके कंप्यूटर में रहते हैं। यहाँ पर आप आएँ और फाइल का नेम यानी कि इस थीम का नेम आप चेंज कर सकते हैं। मैंने इस थीम का नेम थीम वन ही रखना है तो मैं इसको थीम वन ही रहने दूंगा। उसके बाद यहाँ पर सेव पर क्लिक कर दूंगा। जब आप सेव पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर themes पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर कस्टम नाम का एक हेडिंग आ गई है और उसमें थीम वन नाम की ये थीम है। अगर आप इनमें से जो इनबिल्ट themes हैं किसी भी थीम को सिलेक्ट कर लेंगे, जैसे मैंने इस थीम को सिलेक्ट कर लिया है, और उसके बाद आपको ऐसा लगता है कि आपको अपनी कस्टम थीम ही चाहिए, तो उस थीम को अप्लाई करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करें और माउस के कर्सर को यहाँ पर लेकर आएँ और यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो ये थीम अप्लाई हो जाएगी। इस थीम को अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर राइट क्लिक करके डिलीट पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर डिलीट पर क्लिक किया और उसके बाद डिलीट दिस थीम का ये बॉक्स आ जाएगा। आप यहाँ पर येस पर क्लिक कर दें। जब हमने वहाँ पर राइट क्लिक किया था तो हमें सिर्फ डिलीट की ऑप्शन ही मिली थी, एडिट की ऑप्शन नहीं मिली थी, क्योंकि इस पर्टिकुलर केस में थीम को एडिट करने की ऑप्शन नहीं मिलती है। अगर आप यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ कलर्स पैलेट्स में आएँ, यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ से किसी कलर पैलेट को चूज कर लें। मैं एक बार फिर से आपको करके दिखाता हूँ और इस बार एक नई और चीज़ आपको बताऊंगा। मैंने यहाँ पर येलो ऑरेंज नाम का ये कलर पैलेट चूज़ कर लिया है। इसको चूज़ करने के बाद हम यहाँ से fonts को भी चूज़ कर लेते हैं। ये मैंने नए फॉन्ट चूज़ कर लिए। उसके बाद मैं यहाँ पर इसको इफ़ेक्ट्स को भी चेंज कर लेता हूँ। ये मैंने इसके इफ़ेक्ट्स को भी चेंज कर लिया। अब इसके बाद हमको इसको सेव करना है। सेव करने के लिए यहाँ पर themes पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सेव करंट थीम पर क्लिक कर देंगे। सेव करंट थीम पर क्लिक करेंगे तो यही डॉक्यूमेंट themes में आपके पास ये तीन फोल्डर्स आ जाएंगे। यहाँ पर अगर आप थीम वन नाम से इसको सेव करना चाहते हैं तो सेव कर सकते हैं। मान लीजिए मैं इसे यहाँ सेव नहीं करना चाहता, मैं इसको सेव करना चाहता हूँ सी ड्राइव में, डी ड्राइव में, ई ड्राइव में या किसी भी ड्राइव में, या डेस्कटॉप पर सेव करना चाहता हूँ। तो चलिए मैंने यहाँ पर डेस्कटॉप पर क्लिक कर दिया, उसके बाद सेव पर क्लिक किया तो मेरी ये पर्टिकुलर थीम डेस्कटॉप पर सेव हो गई है। अगर हम इसे मिनिमाइज़ करेंगे तो यहाँ पर आपको डेस्कटॉप पर ये थीम दिखाई दे रही है। अगर आप यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको dot T H M X लिखा हुआ मिलेगा। ये इस थीम की एक्सटेंशन है। अगर मैं यहाँ पर कैंसिल पर क्लिक कर दूं, कैंसिल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर Excel की वर्कशीट में वापस जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद यहाँ themes पर क्लिक करूं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर थीम वन नाम की जो कस्टम थीम हमने क्रिएट की है वो हमें दिखाई नहीं देगी। वो इसलिए दिखाई नहीं दे रही है क्योंकि हमने उसकी लोकेशन को चेंज कर दिया है।
उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ पर आपने ऑफिस थीम को अप्लाई कर लिया। अब वो थीम आपको चाहिए लेकिन वो कस्टम थीम में आपको दिखाई नहीं दे रही। उसके लिए आपको क्या करना है, ब्राउज फॉर themes पर क्लिक करना है। यहाँ पर अब अगर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से डेस्कटॉप को चूज़ कर लेंगे तो ये थीम आपने यहाँ पर रखी हुई है डेस्कटॉप पर। उसके बाद आप यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर देंगे तो आप देखेंगे कि ये थीम यहाँ पर अप्लाई हो चुकी है, सभी वर्कशीट पर ये अप्लाई हो चुकी है। लेकिन अगर आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर वो थीम आपको दिखाई नहीं देगी। इस बात का हमेशा आपको ध्यान रखना है। तो ये तो था एक मेथड जिसकी हेल्प से आप कस्टम थीम को क्रिएट कर सकते हैं। कस्टम themes को क्रिएट करने का अब सेकंड मेथड समझते हैं। सेकंड मेथड ये है कि आपको यहाँ पर कलर पैलेट में जाना है और मान लीजिए ये जो अलग-अलग कलर पैलेट्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं, इनमें से कोई भी कलर पैलेट आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग खरा नहीं उतर रहा है, यानी आपकी रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं कर रहा है। उसके लिए आपको कस्टमाइज कलर्स में जाना है। जब आप कस्टमाइज कलर्स में जाएंगे तो यहाँ पर क्रिएट न्यू थीम कलर्स नाम का ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अलग-अलग थीम कलर्स दिखाए गए हैं। यहाँ पर जो फर्स्ट फोर कलर्स हैं वो टेक्स्ट और बैकग्राउंड के लिए हैं और ये फर्स्ट फोर कलर्स ज़्यादातर ब्लैक, वाइट या ब्लैक एंड ग्रे ही होते हैं। और साथ ही साथ हमें यहाँ पर सिक्स एसेंट कलर्स मिलते हैं। फोर ये हो गए और सिक्स ये हो गए टेन और टू हमें यहाँ पर हाइपरलिंक के लिए कलर मिलते हैं, एक हाइपरलिंक के लिए और एक फॉलोड हाइपरलिंक के लिए। हाइपरलिंक के लिए और फॉलोड हाइपरलिंक के लिए ये जो कलर्स हैं इसके बारे में मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया था। ये जो कलर्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं ये फिक्स्ड कलर्स नहीं हैं, आप इन्हें चेंज कर सकते हैं। वही अब हम यहाँ पर करेंगे। लेकिन यहाँ पर यही कलर क्यों दिखाए गए हैं? यहाँ पर यही कलर्स इसलिए दिखाए गए हैं क्योंकि जिस थीम को आपने सिलेक्ट किया है वो थीम हमें यही थीम कलर्स प्रोवाइड करती है और हमने बाय डिफ़ॉल्ट ऑफिस थीम को ही सिलेक्ट किया हुआ है। अगर आपने किसी और थीम को सिलेक्ट किया होता तो यहाँ पर कोई और कलर दिखाई देते। चलिए हम ऐसा करते हैं, इन कलर्स को चेंज करके खुद के कस्टम कलर्स क्रिएट करते हैं। अगर मैं यहाँ पर कैंसिल पर क्लिक कर दूं, होम पर क्लिक करूं, यहाँ पर क्लिक करूं तो यहाँ पर आपको टेन कलर्स ही दिखाई देंगे, टेन थीम कलर्स ही दिखाई देंगे, ट्वेल्व दिखाई नहीं देंगे क्योंकि यहाँ पर हाइपरलिंक के लिए और फॉलोड हाइपरलिंक के लिए कलर्स नहीं दिखाए जाते हैं। चलिए हम यहाँ पर बाहर कहीं फिर, फिर क्लिक करते हैं। उसके बाद पेज लेआउट में चलते हैं। पेज लेआउट में जाने के बाद कलर्स में चलते हैं और यहाँ पर कस्टमाइज कलर्स पर क्लिक कर देते हैं। सबसे पहले इस कलर को चेंज करके देखते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ कि ये जो बैकग्राउंड कलर्स हैं इनको ज़्यादा चेंज नहीं करना चाहिए। एसेंट कलर्स या हाइपरलिंक एंड फॉलोअर हाइपरलिंक के कलर को आप चेंज करें, लेकिन इनमें ज़्यादा चेंज नहीं करना चाहिए क्योंकि ये कलर्स बैकग्राउंड को चेंज करते हैं। अगर मैं यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लूँ और यहाँ से इसको वाइट कलर दे दूँ, जैसे मैंने इसको वाइट कलर दे दिया है, सेव पर क्लिक कर दूं तो आप देखेंगे कि इसने फॉन्ट कलर को वाइट कर दिया है। यहाँ ग्राफ के ऊपर भी जो फॉन्ट थे उनके कलर को भी वाइट कर दिया है। अब क्योंकि बैकग्राउंड वाइट थी इसलिए वो दिखाई नहीं दे रहे हैं। अगर हम यहाँ पर टेबल्स में जाएं तो टेबल्स में भी ये देखिए फॉन्ट के कलर को वाइट कर दिया गया है। सोर्स डेटा में जो डेटा था वो डेटा दिखाई ही नहीं दे रहा है कि उसके फॉन्ट को वाइट कर दिया गया है। पाइवट टेबल में भी डेटा दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि बैकग्राउंड भी वाइट थी और कलर को भी वाइट कर दिया गया है फॉन्ट के। शेप्स में आएंगे तो शेप्स में ज़्यादा फर्क हमें देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पर कोई फॉन्ट था ही नहीं। चलिए हम यहाँ पर वापस आते हैं और सेल्स 2023 और 24 में वापस आते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर पेज लेआउट में ही आएंगे और कलर्स में जाएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर कस्टम वन नाम का एक कलर पैलेट क्रिएट हो गया है क्योंकि आपने यहाँ पर इसको जो है नाम नहीं दिया था तो इसने by default custom one name ही ले लिया है। अब अगर आप यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे तो अब आपको एडिट की ऑप्शन मिलेगी, पहले नहीं मिल रही थी। यहाँ पर अब आपको एडिट की ऑप्शन भी मिलेगी, डिलीट की ऑप्शन भी मिलेगी। इस कलर पैलेट को अगर आप क्विक एक्सेस टूल बार पर ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन वो अभी हमारी डिस्कशन का टॉपिक नहीं है। तो चलिए हम यहाँ पर एडिट पर क्लिक कर देते हैं। एडिट पर क्लिक करने के बाद ये जो डार्क वन है मैं इसको फिर से ब्लैक कर देता हूँ। तो ये देखिए मैंने इसको ब्लैक कर दिया है। उसके बाद आप सेव पर क्लिक करेंगे तो ये एज it is normal फिर से आपको दिखाई दे रहा है। अब आप यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और एडिट पर फिर से क्लिक कर देंगे। चलिए एक और चेंज आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पर लाइट वन लिखा है, आप इसको डार्क वन कर दें यानी इसको ब्लैक कर दें। सेव पर क्लिक करें तो ये देखिए ये जो इसकी बैकग्राउंड थी वो ब्लैक हो चुकी है। यहाँ टेबल में आएंगे, ये देखिए इसका जो फॉन्ट कलर था जो बाय डिफ़ॉल्ट हमें वाइट मिलता है वो ब्लैक में चेंज हो चुका है। जो भी चीज़ आपको बाय डिफ़ॉल्ट वाइट मिलेगी वो अब आपको ब्लैक में चेंज हुई दिखाई देगी। सोर्स डेटा में जाएंगे, यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं है। पाइवट टेबल में जाएंगे, यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं है। वो शेप्स जिनका बैकग्राउंड कलर वाइट होता है वो आपको ब्लैक दिखाई देंगी। ये देखिए इसका कलर जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट वाइट होता है, ये जो शेप है, लेकिन यहाँ पर ये जो कलर अब दिखाई दे रहा है ये ब्लैक कलर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर अगर आप इस शेप को सिलेक्ट कर लेंगे, फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आएंगे तो ये देखिए यहाँ पर ये सब ब्लैक हो चुके हैं जिनकी बैकग्राउंड पहले कभी वाइट थी। चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, सेल्स 2023-24 में वापस आते हैं, पेज लेआउट पर क्लिक करते हैं, कलर्स पर क्लिक करते हैं, यहाँ राइट क्लिक करके एडिट में आते हैं और इसको हम फिर से ये जो लाइट था इसको लाइट ही कर देते हैं और यहाँ से हमें अभी ये कलर ब्लैक नहीं चाहिए। मैं यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देता हूँ तो हमारे पास फिर से ऑफिस थीम के वही कलर्स आ गए हैं। अब हम यहाँ पर कलर्स पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, एडिट पर क्लिक करेंगे। चलिए इन एसेंट कलर्स को चेंज करके देखते हैं। सबसे पहले ये जो अकाउंट एसेंट वन है इसके ऊपर यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसके लिए मैं हाइपर लिंक वाले फॉरवर्ड हाइपर लिंक के कलर को ले लेता हूँ।
यहाँ पर क्लिक करेंगे। एसेंट टू के लिए मैं यहाँ से इस कलर को चूज़ कर लेता हूँ। एसेंट थ्री के लिए हम ग्रीन कलर को चूज़ कर लेते हैं। एसेंट फोर के लिए हम यहाँ पर इस ब्लू कलर को चेंज कर लेते हैं, चूज़ कर लेते हैं। एसेंट फाइव के लिए या फोर के लिए हम, सॉरी, फाइव के लिए हम गोल्ड कलर को चूज़ कर लेते हैं। एसेंट सिक्स के लिए हम इस ग्रे कलर को चूज़ कर लेते हैं और हाइपरलिंक के लिए मैं यहाँ से इस कलर को चूज़ कर लेता हूँ। ये मैंने ये कलर तो ऑलरेडी है, इसके लिए हम ऐसा करते हैं कि इसके लिए हम ये कलर चूज़ कर लेते हैं। उसके बाद इसके लिए हम इस कलर को चूज़ कर लेते हैं। तो मैंने तकरीबन तकरीबन हर एक पर्टिकुलर कलर को चेंज कर दिया है, कोई एक शायद ऐसा हो जो रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने इन सबको चेंज कर दिया है। चलिए एक और काम करके देखते हैं। एसेंट वन को चेंज करें, बहुत बढ़िया चीज़ करके दिखाऊंगा आपको। एसेंट वन कलर को ले लें और इस कलर को स्टैंडर्ड कलर से चेंज कर दें, जैसे मैंने इसको येलो कर दिया और सेव पर क्लिक कर दें। तो ये देखिए यहाँ पर येलो कलर हो गया, होना ही था। यहाँ पर भी कलर येलो हो गया क्योंकि मैंने यहाँ पर एसेंट वन कलर लिया हुआ था। टेबल में आए, टेबल भी येलो हो गया। ये देखिए ये जो पीछे जो है लाइट येलो और ये डार्क येलो। कारण क्या है? कारण ये है कि जो एसेंट वन कलर है ना, जिसको ब्लू कलर बोला जाता है, दरअसल वो कलर बाय डिफ़ॉल्ट आता है जब आप टेबल क्रिएट करते हैं यहाँ पर, ठीक है। और अगर मैं इस टेबल का स्लाइसर ले लूँ, यहाँ पर डिज़ाइन में जाएं और इंसर्ट स्लाइसर पर क्लिक करें। स्लाइसर क्या है, कैसे काम करते हैं बाद में देखेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल आप ये समझें कि जो स्लाइसर आएगा वो भी येलो कलर में आ रहा है, जबकि ये हमेशा ब्लू कलर में आता है। सोर्स डेटा में आएंगे तो इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। पाइवट टेबल भी येलो कलर में दिखाई दे रहा है। शेप्स में भी ये कलर देखिए इनके येलो हो गए हैं। कारण ये है क्योंकि हमने एसेंट वन कलर को चेंज कर दिया है और एसेंट वन कलर ही डिफ़ॉल्ट कलर होता है। चलिए अब हम यहाँ पर फर्स्ट वर्कशीट में वापस चलते हैं। सेल्स 2023-24 की इस वर्कशीट में वापस आते हैं। वापस आने के बाद अब हम यहाँ पर पेज लेआउट टैब में आएंगे और यहाँ पर देखेंगे और ये हमने यहाँ पर कलर्स को चेंज कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे। अब इसको एडिट नहीं करना है, हमने यही रहने देना है। मान लीजिए ये हमारा फाइनल हो गया। उसके बाद यहाँ पर फॉन्ट में आए और इनमें से भी हमें कोई फॉन्ट जो है हमारी रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर रहा है, तो हम यहाँ पर कस्टमाइज fonts पर क्लिक कर देंगे। कस्टमाइज fonts पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्रिएट न्यू थीम fonts का ये डायलॉग बॉक्स हमारे सामने आ जाएगा। ये हमें हेडिंग फॉन्ट और बॉडी फॉन्ट चूज़ करने के लिए बोलेगा और उसको हमें यहाँ पर नेम भी देना होगा। उसका सैंपल हमें यहाँ पर दिखाया जाएगा। अगर आप यहाँ पर क्लिक करें, बाय डिफ़ॉल्ट कैलिब्री लाइट होता है हेडिंग के लिए और बॉडी के लिए कैलिब्री होता है। यहाँ पर आएंगे और यहाँ से मान लीजिए मुझे ये फॉन्ट अच्छा लग रहा है तो मैं इस फॉन्ट को चूज़ कर लूँगा, ये मेरी रिक्वायरमेंट है। और बॉडी के लिए मुझे यहाँ से ये वाला फॉन्ट चाहिए, तो मैंने इस फॉन्ट को चूज़ कर लिया। हमेशा याद रखें कि जो नाम आपने कलर पैलेट को दिया है, कोशिश करें कि वही नाम आप यहाँ पर थीम fonts के लिए भी दें और यहाँ पर सेव पर क्लिक कर दें। तो ये देखिए यहाँ पर चेंज जो है वो आपको fonts में दिखाई दे रहे हैं। अब आपको इफ़ेक्ट्स को चेंज करना है, यहाँ पर आ जाएं। यहाँ पर आने के बाद अगर आपको यहाँ पर क्लिक करना है तो यहाँ से आप कोई भी बढ़िया इफेक्ट अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने इस ग्लॉसी इफेक्ट को चूज़ कर लिया है। तो हमने तीनों चीज़ें कर ली, हमने कलर्स को भी चेंज कर लिया, fonts को भी चेंज कर लिया और खुद से चेंज किया है, इनमें से चूज चूज़ नहीं किया है। लेकिन एक बात याद रखें कि इफेक्ट्स में जब आप आएंगे तो इफेक्ट्स में आपको यहाँ पर खुद से इफेक्ट जो है क्रिएट करने के लिए नहीं दिखाया जाएगा, आप खुद से इफेक्ट क्रिएट नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर अब हमें इसे सेव करना है। सेव करना है तो यहाँ पर सेव करंट थीम पर क्लिक कर देंगे। अब फिर से आपके पास ये ऑप्शन है कि आप इसको डॉक्यूमेंट themes के इस फोल्डर में यहाँ पर सेव कर दें, या फिर आप इसको किसी भी C drive, D drive, E drive कहीं भी अपने कंप्यूटर में सेव कर लें। लेकिन होगा ये कि अगर आप यहाँ पर सेव नहीं करेंगे तो ये आपको यहाँ पर इस themes के ग्रुप में दिखाई नहीं देगा। हाँ, जहाँ पड़ा होगा वहाँ से आप ब्राउज करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर हम सेव पर क्लिक कर देते हैं। ये देखिए मैंने सेव पर क्लिक कर दिया। सेव पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर सेल्स 2023-24 में चलते हैं। उसके बाद यहाँ से किसी थीम को अप्लाई कर लेते हैं। जैसे मैंने इस ऑर्गेनिक थीम को अप्लाई कर लिया है। ये मेरी रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर रही है। मैंने यहाँ से और भी themes को ट्राई किया, फिर मैंने मेरी जो कस्टम थीम की थी उसको अप्लाई किया। तो मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो ये मेरी कस्टम थीम यहाँ पर अप्लाई हो चुकी है। तो इस तरह से आप कस्टम themes अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग भी क्रिएट कर सकते हैं। तो मुझे पूरा यकीन है कि आपको themes के रिलेटेड जो भी मैंने आपको बताया है वो आपको समझ आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर।